मेरो आत्मी एता आज मां मां रा मेरो को परसंगा मां चर्चा गर छू की होता मां बने को फेरी की होता मेरो मां को हूं सबै बन्दा गहीरो जिग्यां सा सबै बन्दा गहीराई इसमें समेटे राउं चकीने की यू सबै बन्दा नजिक को जिग्यां सा हो सबै बन्दा नजिक को रहस्ये हो रब जिवन को पहिल्लो प्रास्ण यही हो मां को हूं किन मां घड़ा भाय को चो फेर यो मेरो कसरी स्थापीत हों चो बस एती योटा जिग्यां सा येती योटा रहस्ये एती हा मिले देखन सकें बने कीने की यो सबै बन्दा नजिक चा यो आफै मां चा यो सबै मां इस्थापीत चा यो सबै ले भगी रहेकुचा रपईल पनी यही नहीं होकी उसले सोदोस आफैलाई आफो को हूं वने रहा एसको गहिराई सम्म गहिरा जब आफो पत्ता लागने चा तो सबै पत्ता लागने चा एसको गहिराई गहिरा जब आफोलाई बेटने चा तो सबै बेटी ने चा तेसपची भेटना बायकी केही रहने चाई तेस पची रहस्ये को कुने और को सीड़ी छाई ना और को सीमा छाई ना जब मा को हुँ परने तेस जवाब समा पुग्द छाऊ तब तेस पंदा पर कही पनी छाई ना तेस पंदा पर जणनू परने कही पनी छाई ना जणना बांकी कही पनी रहा दाई ना तेहां सम्म जणन्दा सबई जणना सकिन छा जणना सकने अवस्था बंद छा मा को हुँ यो जवाब सम्म पुग्पन पाने चा तें अंतीम जवाब हुण पाने चा यकुनै तर्कमा होई ना यकुनै सिद्धान्तमा होई ना यकुनै विचार होई ना यकुनै कलपना पने होई ना यो अनुभव गरे रहे रहनु पनेच यो प्रमाडित गरे रहे रहनु पनेच यो पर्योग सिद्ध गर रहे रहे रहनु पनेच कीम योहूं, मेरो बास्तविक्ता योहू, मेरो अस्तित्तो योहू, रमा इस नियत नियम को, नियतिमा नियमन चू। जब उसलेश जिबन लाई जान्द च, जगत लाई जाने हो, तेही हो जगत, जिबन जे हो, जगत उही हो, जिबन जगत एक साथ बोध होंच, अतहब पहिला पहिलो प्रस्ण जिबन मा तेसमा पनी, आपही मा एसमा पनी मा को हूँ। अब मेरो बंद पहिला मा मा जाऊं, पक्के बनी यो ससकारीत मात्र होई न, यो मा बने अज्यानता मात्र होई न। जब वो एस जगत मा खड़ाचा, ता वो एक बेगले शुरूप मा खड़ाचा, वो अस्तित्त सहीत योटा उसको बेगले पहिचान छा, ते रूप माने वो बेगले छा, वो बेगले योटा उर्जा हो, योटा तरंग हो, योटा सक्ती हो, अब तेस सक्ती मा जवाऊ पकट छा, ते यो मा सुभाविक छा, अब इसलाई, इस मालाई जव हमी ले जान दैनाउं, तब यो विक्रीत भायको अवस्था हो मेरो, इसलाई अज्यान रूप मा जवा भोगदा छूं, तब मेरो खड़ा होंच, मा को अज्यान ता नहीं मेरो हो, मा की हो भनेर नजान नहीं मेरो हो, मा को जूठो परतिमा मेरो हो, तो तेस मेरो को धेरे चर्चा गन पर दैनाउं, मा जाने नाउं, जान न सके नाउं, तो स्वभाबिक मेरो खड़ा होंच, तेस मा को अज्यान ता ले जे समेर सा बाहिर, तेही मेरो बंदा सा, तम मा के हो, मा हूँ, मा छूँ, मेरो अस्तित्तो कताई चा, जो मा सुभाबिक हो, इसलाई मेरो सांगा न जोड़ी का न येरे हो भाने, फेरी मेरो सांगा मा लाई जोड़े हो भाने, फेरी तो जूठो हो, मा कहीं पनी छाई ना, तब तेहां मांचें बाईरा गेमा फसन परने होंच, सन्यास्त को, गेनलागदो जीबन साधना अपना उनुपरने होंच, साधना अपने गेनलागदो कुरा नहीं हो, अग्यानता लाई मेटाउना को लागी, जी कर्मगरिण चे तेही साधना तो हो, किना कि उस सवाभिक रूपले शोरत्त सम्मा कीना जाना सकते होंच, उसलाई साधना को कीना जरुरत परताच, किना कि उजुठो च, तेह जुठ लाई काटना को लागी, साधना पनी येवटा हिंग्षा हो साधना बन्द ठूलो हिंग्षा अरुक्य हिपने चाए न अर्को उपाय पने चाए न तो गर्णो नहीं चाए यो हिंग्षा तो हमिले यही हिंग्षा लाई अर्ज धर्मको अध्यात्मको अपरी हारे उपाये कुरुप मा लियेका छों साधना बिना कोई सिर्धी नहीं छाई ना कोई जीबन नहीं छाई ना हो तरह साधना किना आवसेक पत्छा कि मानेश सुभाविक रूपले इस सुरत समपोग न सकता ही न यूपनी बास्ताविक सकता ही न यहां स्रम चाहिन चाहिन बहुत देख स्रम सारेडिक स्रम यहां ग्यान योग कर्म योग बिना इस सुरत समपोग न सकिन दैना कि तु ज्यान योग्र कर्म योग को स्रम जुना है में गर्षों तेही साधना होता वो भने योग कुणी कठिनाई को बिचाय नहीं होई न फिर हमिले अध्यात्ममा धर्ममा इसता पागल पन हरुद देखना सक्छाऊं त्याक को संसार छोड़नू को फेरी बैराग्य को पिड़ा किन भोगनू करच। के बैराग्य पिड़ा हो के एकांत बास पिड़ा हो के ध्यान पिड़ा हो के चिंतन मनन पिड़ा हो होई न यह बावदिक स्राम हो रही सोभाविक रूपले गरनू पाने दे हो बावदिक स्राम सोभाविक रूप में चलनू पर दे हो हो तर मानिशले बावदिक स्राम लाई सोभाविक कीना बनायेना कीना वो बिभारिक तामा बिभारिक कर्मा मा सारीक कर्मा मा मात्र फासे हो शारा दाइत्तु जती तेहीं लायर सुम्प्यो ता उसलाय अध्यात्मकु मायगा कठीन लागताच। ता येता फसे को मानिशले जुन साधना अपनाऊच तो येंग सात्मकर घिन लागतु बनी देखिनच। जुन धर्मकु भेश हरू जुन धर्मकु पाखंड हरू मत्चाई रायेकाचन के यो घिन लागतु छाईना बिल्कुले घिन लागतु छू ना रगी एचा तियो बन्दत बुरू येही भवतीक भुलाईया ने ठीक जस्तु लागच। अता हामीले जुन सुभाभीक श्राम हो एशलाई उपेक्छा गरेक। कारण आज यो अवस्था आयेक। मानिसक। जुन बवतीक छेमताच जुन चेतनाच एशलाई हैमले उपयोगमा नल्याएक। कारण इसलाई श्राम सिद्ध नंहकरेक। काराण इसलाई परयो न लेक। काराण है आनि सरीर मा मात्री प्र Свवतीक्टा मा मात्री शुरु फसे काहें। तो यो फवतिक्ता को फसाई बनी ना रगिये हो, फिरी ये ता धार्ममा जुन चितकार छा, यो बनी नरक नहीं भायरैस थापीत पायेको छा, अता यो संसार को चितकार रा यो धर्मको चितकार बन्दा बेगलाई छ अध्यात्मा, बेगलाई छ जिवन, बेगलाई छ यो जगत रैस को जुन सिद्धी हो, जुन इस्वरत्त सम्म, पुग्ने जुन विकास हो, यो बिल्कुले शहाज छा, शारल छा, पवित्र छा, रैस मा जुन इस्वराम लाग दाछा, यो हैमिले धर्मको पाखंडम, देही रहेको जुन साधना को रूप बने दा, अहीले हैमिले देही रहेका छो, त्यो बिल्कुले होई न, त्यहां नरक जहलनू परदाछा, त्यो नरक बुद्ध ले पने जेले, किना कि यो संसार को परिस्तिती पने फेरी उल्टो छ, यहां अनुकुलता छाई न, बुद्ध मा तेती ठूलो जिग्यांसे केही होई न, मात्र मा को हूँ, एही जिग्यांसाता हो, उन्हें त्यही लास्त देहे का हूँ, बस मा मोर्नू परदाछा, मा को हूँ, राजकिये जुन, घेरा भित्र जुन, भवतिक दाको, दायरा भित्र, खेलाई रहे कोई यहाँटा बेक्ति लाई, जब कोई रोगी देखिन च, कि मानिस ले रोग लाग दच, कि मलाई पनी रोग लाग दच, एउटा लास देखिन च, कि मानिस मर च, कि मापनी मर नू पर च, यही जिग्यांसा बित्र नहीं च, तो मा को हूँँ, तो जिबन की हो, जिबन मा रोग च, जिबन मा एसता दुखा हरू पनी च, जो जिबन नहीं छुटेरा जान च, युँ शरीर मन डल नहीं, हरा हूँच, नस्त हूँच, तो फेरी मको हूँ, तो युँ मेर वश्तिक तो कि, बसी यही यही जिग्यांसाले सरा समेर्द च, यही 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 जिग्यांसामा सबै समेर्देरा हूँच, तक अधि, सजीयांसामा हाल गार्ण सकी कीज्यां 90, यही यही जिग्यांसामने वश्तिक तो युअम attitude मेर्द च, तो पर एतना गणुन नहीं पने च तो पहिचान गणुन नहीं पने च तो खोज गणुन नहीं पने च बुद्धा खोज मन निस किये किना कि त्यों खोज तेस राज गिये भौतिक ताको गिहरा भित्र अनुकुल थिये ला फिरी एस लाई और को तरकले बंदस था त्याग कि को त्याग कस त्याग वही न अनुकुल था चाईएक हो बुद्ध लाई त्याग चाईएक हो वही न इति उनलाई त्यों खोज को लागि अनुकुल था मिल दत्यों बने आमिले सुभावी ग्रूप मा बुद्धिक स्राम को लागि अनुकुल परिवार को बेवस्था गरे का थियों बने परिवार मा पनी त्यों अनुकुल था थियों बने जिवन जगत लाई जानने सिच्या हामिले संसार में बेवस्था गरे का थियों बने बुद्ध ले गर छोड़नु पने थिये न सिब भड़की नु पने थिये न बखको चाला, शर्पों कु माला लागर